दोस्तों आप सभी जैनते ही होंगे कि हमारी दुनिया बहुत सारे रहसियों से भरी हुए है और शायद यही वजा है कि इतनी बड़ी इस दुनिया में आज भी बहुत सी रहसिमाई चीज़ों में से कुछ चीज़ों तो ऐसी भी हैं जो गर मिल जाएं तो वो मानब्ता का इत मेकसिको स्थित टोलु का घाटी में खोजा गया था जिसका अधिकारिक नाम टेकाक से कालिक्स चला हुआ का हिद है वेल इसे पहली बार देखने पर आपको यह किसी साधारिन प्राचीन मूर्ती की तरह ही लगेगा लेकिन आपको जैनकार हिरानी होगी कि यह सच में बहु सर मिला तब इसके साथ और भी बहुत सी अन्य चीज़े मिले जो कि पंदरवी सदी के आसपास की थी पर यह सर उनमें से सबसे अलग था अब सभी को जैनकर हैरानी होगी कि इसे खोजने वाले आकेलोजिस्ट खोजे गार्सिया पेउन ने पहले इसके खोज को दुनिया से छिपा कर रखा क्योंकि उनका मानना था कि उनके इस खोज को कोई भी सीरियसली नहीं लगा पर 1960 में आखिरकार उन्होंने दुनिया को इसके बारे में बता दिया जिसके बाद ये दुनिया भर के वैग्यानिकों और जानकारों के बीच एक चर्चा का विशय बन गया जिसक भी मेक्सिको में इसका मिलना एक रहे से बना हुआ है अब सबी ने तलवारें तो जरूर देखियोंगी लेकिन क्या आप सबी को पता है सन 1825 में आकेलाजस्त को योके के लेंकन शायर में मौझूद विटम नदी से एक ऐसी प्राचीन तलवार मिले जिसके उपर एक अलग भाशा में कुछ लिखा हुआ था और शायद यही वज़ा थी कि ये तलवार खोज करताओं के बीच बहुत ही ज्यादा चर्चित हो गई इस तलवार की जाच करने पर पता चला कि ये 13 सदिकी है पर इसकी खोज से लेकर आज तक कोई भी इसके उपर लिखे रहसे मई शब्दों का सही मतलब नहीं बता पाया है अगर आप सभी भी इस तलवार को असल में देखना चाहते हैं तब आपको उसके लिए UK के British Library में जाना पड़ेगा विल शुरुवाती जानकारी के अनुसार बहुत से जानकारों का ये मानना है कि से जौमनी के किसी जगापे बनाया गया है जो कि स्टील से बनी हुई है और जिसके उपर एक क्रॉस का साइन भी बना हुआ है हलनके आज भी इसके उपर लिखे हुए शब्दों को कोई डिकोड नहीं कर पाया है और इसी करण से जानकारों द्वारा आम नागरिकों की मदद लिगई है खेर कई लोगों का ये कहना है कि इस तरह की तलवाने योरोप में 13 सदी के आसपास बड़े पैमाने पर इस्तेमाल में ली जाते थी और इनके उपर इस तरह के लेखों का इस्तेमाल इन्हें जैदूई शक्तियों से युक्त बनाने के लिए किया जाता था दोस्तों हॉमिया 2003 में खोल जा गया एक छोटा ग्रह है जो कि निप्चियून ग्रह के पास क्यूपर बेल्ट में मौझूद है इस प्लैनेट का आकार प्लूटो की तरह ही है और आप सभी को जानकर हैरानी होगी कि ये हमारे सौर मंडल का सबसे तेज घूमने वाला तारा है और शायद अपनी इसी गती की वज़ा से इसका आकार भी बहुत ही ज्यादा अलग है बिल्कुल किसी अमेरिकन फुटबॉल की तरह अब आपके मन में ये खयाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर इसका नाम हौमिया कैसे पड़ा विल्स प्लानेट का नाम हवायन देवी के उपर रखा गया जो कि उर्वता की देवी मानी जाती है लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस नए छुदर ग्रह में रहसे मई क्या है विल्स में रहसे मई है इसके आसपास मौजूद रेंग जो कि 2017 में खोजी गई थी और इसी वज़ा से ये क्यूपर बिल्ट में मौजूद ऐसा पहला अबजिक्ट बन गया है जिसके आसपास रेंग मौजूद है दूस्तों इसे साल इंग्लेंड में मौजूद सोव नदी के किनारी जब एक मच्छुआरा अपने बच्चों के साथ मचली पकड़ रहा था तब उसके दुआरा नदी के अंदर एक ऐसी चीज खोजी गई जिसने सारे दुनिया को चौंका दिया वेल ये खोज कुछ और नहीं बलकि चांदी के बड़े-बड़े क्यूब आकार के ब्रिक्स थे जिन पर किसी अग्याद भाषा में कुछ लिखा हुआ था अब सभी को जानकर हरानी होगी कि इस खोज में एक नहीं दो नहीं बलकि पूरे साथ क्यूब्स खोजे गए थे और इन पूरे क्यूब्स के उपर कुछ नो कुछ लिखा हुआ था इतना ही नहीं जब इने खोजी जानी के खबर इंटरनेट पे वाइरल हुई तब बहुत से लोगों ने इनका रहसे सुलजाने का प्रयास किया और इनके उपर लिखे टेक्स्ट को पढ़ने के कोशिश भी की जिसके बाद कई लोगों ने इने एक तरह का रटिन टोकन बताया अलंके कोई भी इनके उपर लिखे शब्दों का मतलब नहीं समझ पाया पर हाली में ये दावा किया गया है कि इनके उपर लिखी हुई भाषा संस्कृत से मेल खाती है और ये कहीं न कहीं किसी तरह की पूजा में इस्तेमाल किये जाते थे अब सभी प्राचीन भारत में योध के दोरान इस्तेमाल किये जाने वाले हतियार यानि कि गदा से तो अच्छे से वाकिफ होंगे जिसका विवरन हमारी पौरानिक कथाओं में भी मिलता है अज भारत में बहुत सी मूवीज या फिर टीवी शोज में गदा को प्रमकुरूप से किसे योध के सीन में इस्तेमाल किया जाता है जिसा कि आप सभी जानते होंगे कि गदा का प्रयोग भारत के सबसे पूझनी ये भगवानों में से एक हनुमान जी द्वारा किया जाता था जो इसे हमेशा अपने साथ रखते थे और इसी वज़ा से दुन्या भर में पहलवान और रसलर्स भगवान हनुमान की पूझा करते हैं पर क्या आप सभी को मालूम है गदा का प्रयोग सिर्फ हनुमान जी ही नहीं बलकि त्रीदेवों में से एक भगवान विश्नु भी किया करते थे और हमेशा उनके हाथ में भी एक गदा रहता था अच सर्व भारत ही नहीं दुनिया भर में गदा का इस्तेमाल ग्रिप को मस्बूत करने के लिए किया जाता है और और तो और जिम के अंदर भी कंदे की कसरत के लिए गदा प्रमुक रूप से इस्तेमाल होता है सल 2015 में खोज करताओं को रूस के वुल्गोग्राड छेत्र में कुछ ऐसे मिटल डिस्क मिले जो कि आकार में बहुत ज्यादा बढ़े थे अब सभी को जानकर हैरानी होगी कि इन डिस्क को टंग्स्टन मिटल द्वारा बनाया गया था जो कि बहुत ही ज्यादा मजबूत होता है अज बहुत से जानकार कहते हैं कि ये डिस्क से एक ऐसी जगा मिली है जहां अकसर अजीब घटनाए होती रहती है और ऐसे में इने एलियन यान कहना गलत नहीं होगा क्योंकि इनका आकार भी बिल्कुल एलियन यान की तरह ही है हलें कि वैग्यानिकों द्वारा कभी भी ऐसा दावा नहीं किया गया कि ये एलियन रॉक्स हैं जिस वज़ा से ये लोगों के बीच अकसर कौतुहल का विशय बनी रहती है कई लोगों का मानना है कि इन रॉक्स को एलियन द्वारा धरती पहलाया गया था और ऐसे में ये और भी ज्यादा रहस्यमाई हो जाती है खेर आज तक कोई भी इन डिस्क्स के बारे में कोई सटीक जैनकारी नहीं दे पाया है दोस्तों टैबी स्टार मानव सभिता के सामने आया अब तक का सबसे रहस्यमाई तारा है जो कि हमारी प्रिथवी से करीब 1417 प्रकाश वर्ष दूर है लेकिन क्या आप सभी को पता है जबसे हम इंसानों द्वारा इस तारे की खोज की गई है ये तभी से बहुत ही अलेक तरीके से बरताव कर रहा है और यही वज़ा है कि इसने वैग्यानिकों और अस्ट्रोनुमर्स का ध्यान अपनी तरफ खीचा है अब को जानकर हैरानी होगी कि जो लाइट इस तारे से निकलती है वो बहुत ही बड़े पैमाने पर अपने अंदर बदलाव करती है कभी-कभी तो इसकी रोशनी 22 प्रतिशत तक कम हो जाती है जिस वज़ा से कई वैग्यानिकों का यहां तक मानना है कि शायद ये कोई एलियन शिप है जो कि बार-बार अपनी रोशनी में बदलाव कर लेता है हलंकि कई वैग्यानिक इस बात का खंडन करते हैं और कहते हैं कि शायद कोई dust particles और उलकपेंड इस तारे का चकर लगाते हैं जिस वज़ा से इसकी रोशनी में बदलाव देखने को मिलता रहता है पर आज भी इस थियोरी का कोई भी ठोस प्रमान नहीं है जिस वज़ा से ये लोगों के लिए अब भी एक रहसे बना हुआ है किंसिंक्टन रनस्टोन एक 92 किलो का पत्थर का टुकड़ा है जो कि डगलस काउंटी मिनिसोटा में मौझूद है इस पत्थर को 1898 में ओलोफ ओनान नामक एक स्वीडिश शरनार्थी द्वारा खोजा गया था दोस्तों आप सब को जानकर हैरानी होगी कि ग्रेविक से बना ये पत्थर दुनिया का सबसे ज्यादा रहसे में आकेलोजिकल आर्टिफाक्ट है इस पत्थर पे लिखे टेक्स बहुत ही ज्यादा आजीब हैं और आज भी कोई नहीं जानता कि आखर किस के द्वारा इन्हें लिखा गया था दोस्तों इन टेक्स को वाइकिंग्स द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा में लिखा गया था जो बताता है कि शायद वाइकिंग्स इस जगा आये थे और उन्होंने इस पत्थर पे कुछ लिखा था हलंकि इस पर लिखेगा टेक्स को आज भी डिकोड नहीं किया जा सका है खर जो भी हो पर वैग्यानी के जानने में लगे हैं कि वाइकिंग्स का ये 1392 का आर्टिफाक्ट नॉर्थ अमेरिका कैसे पहुचा जो कि एक असामाने बात है क्योंकि कई जानकारों के अनुसार वाइकिंग्स कभी नॉर्थ अमेरिका आये ही नहीं जिस वज़े से कई लोग इस खोज को फेक भी मानते हैं तो दोस्तों ये थी हमारी एक और इंट्रस्टिंग विडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और हाँ जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा धन्यवाद